So our next derivation is relation between F and R and this is going to be for, uh, concave mirror. मैं आपको यहाँ पे ये फॉर्मूला कंकेव मिरर के लिए ड्राइव कराने वाला हूं और, uh, आप ये रिलेशन कन्वेक्स मिरर के लिए भी सेम प्रोसीजर के साथ ड्राइव कर सकते हैं। So let's go for it. आज जो हम कंसिडर करने वाले हैं that is relation between F and R for a mirror. तो भाई हम यहाँ पे एक, uh, कंकेव मिरर कंसिडर कर रहे हैं और आपको पता है कंकेव मिरर के लिए जो आउटर सरफेस है वो पॉलिश होता है। अगर आउटर सरफेस पॉलिश होगा इसका इनर सरफेस रिफ्लेक्शन के लिए यूज होगा और ये जो इसके सेंटर से एक्सेस पास करेगी this is known as principal axis. इस एक्सेस का नाम क्या होता है? प्रिंसिपल एक्सेस। ये आप लोग सभी जानते हैं, बहुत आसानी से बताया जाता है that this is going to be principal axis. ये आपकी प्रिंसिपल एक्सेस होने वाली है। तो मैं क्या डिस्कस करने वाला हूं, यहाँ पे जो हमारा रिलेशन होने वाला है इसके फोकल लेंथ और इसकी रेडियस के बीच में। पहले तो आप बात कर लेते हैं यार फोकल लेंथ और रेडियस होता क्या है। देखो अगर मैं इस पूरे स्फीयर के जो सेंटर है उसकी बात करूं उसको क्या बोलते हैं? Centre of curvature. इसके अंदर से जो ये डॉटेड लाइन पास करती है ना, जो सेंटर के अंदर से पहली, पहली चीज आपको क्या ड्रॉ करनी है, यहाँ पे एक डॉटेड लाइन ड्रॉ करनी है। This dotted line represent normal. Normal मतलब perpendicular to the spherical mirror. ये स्फेरिकल मिरर का परपेंडिकुलर होने वाला है और सबसे पहले ये ड्रॉ कर लेना। इसके बाद आपको क्या करना है, यहां से एक लाइट जाती हुई दिखेगी, आपने एक लाइट को यहां से पास करना है। ये जो पैरेलल लाइट आपको पता है कहां से पास करेगी, फोकस के अंदर से। ये ऐसी लाइट जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, the light which is parallel to the principal axis will pass through the focus. तो ये फोकस से पास करेगी। सपोज ये नॉर्मल के साथ कितना एंगल बना रही है, आई, और जब ये फोकस से पास होगी ना तो ये पॉइंट जो होता है फोकस होता है, इसका जो एंगल था वो आर था, इसका जो एंगल था वो आर था। और ये जो मिरर का सेंटर होता है इसको पोल बोलते हैं। पोल से लेके फोकस तक के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं? फोकल लेंथ। और पोल से लेके सेंटर तक के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं? Radius of curvature. इसे क्या बोला जाता है? Radius of curvature. और अब हमें f और आर का रिलेशन निकालना है ये डायग्राम का यूज करके। एक इंपॉर्टेंट डायग्राम है जहां पे f और आर का रिलेशन निकालना जाएगा। और मैं आपको बता दूं, मैं आप यहाँ ये जो थ्योरी लिखने की जरूरत है आपको क्या लिख रहा हूं, consider, consider a concave mirror. हमने एक कंकेव मिरर कंसिडर करा है और लेकिन याद रखना ऑफ स्मॉल अपर्चर। हमारे सिलेबस में जितने भी मिरर हैं सारे स्मॉल अपर्चर वाले हैं, लार्ज अपर्चर वाले मिरर हमने यूज नहीं करने। अब यहाँ पे स्मॉल अपर्चर का यूज क्या होगा वो देख लेना यार। अब हो क्या रहा है यार, मैं इन सभी चीजों को नाम देने वाला हूं। ये तो सी था, ये f था, इसका नाम पी रख दिया और इसका नाम रख देते हैं ए, इसका नाम रख देते हैं ए। अब आपको एंगल्स कंपेयर करने हैं। मैं आपको पता है आपको ये according to laws of reflection, according to laws of reflection, आपको लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में आपने पढ़ा था दैट एंगल आई किसके बराबर होता है, एंगल आर। सबको पता है that angle of incidence is equal to angle of reflection. तो यहां से क्या दिख रहा है, अगर ये एंगल आई है तो ऑल्टरनेट से ये वाला एंगल भी क्या बन जाएगा, आई, क्योंकि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है, ये पैरेलल लाइन के बीच में पास करने वाला ट्रांसवर्सल है।
और ट्रांसवर्सल के लिए अगर ये वाला एंगल आई है तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से ये भी आई बन जाएगा। ठीक बात, बहुत बढ़िया से समझ आ गया सर। ये आई है तो ये भी आई बन जाएगा। अब इस ट्राइंगल के अंदर एसीपी, अगर एसीपी की बात करता हूं तो एसीपी के अंदर क्या होगा, एंगल आई और आर बराबर है। लिखो जरा यार यहां पे, in triangle ACP, in triangle ACP, बहुत ध्यान से सुनना, जो हमारा ट्राइंगल का नाम है एक बार मैं दोबारा से लिख देता हूं, ये ट्राइंगल का नाम बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इन ट्राइंगल एसीपी देख रहा होगा, this is A, this is C, sorry ACF, not ACP, ACF. ACF के अंदर एंगल आई और एंगल आर बराबर है, क्यों भाई सबको पता है ये आई और आर बराबर है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन भी यही बोलता है। अब यार आई और आर बराबर हो गए ना, नाइन्थ क्लास की एक थ्योरम दी that side opposite to the equal angle are also equal. I के सामने वाली साइड कौन है, एएफ, देयरफॉर जो एएफ है वो किसके बराबर हो जाएगा, ये एएफ हो गया और ये सीएफ, आर के आगे वाला सीएफ, एएफ और सीएफ बराबर हो गए, एएफ और सीएफ बराबर हो गए। ठीक है, एक पॉइंट तो ये क्लियर होना चाहिए। Now name this equation as equation 1। अब मेरी बात सुनोगे, ये जो अपर्चर होता है ना, अपर्चर, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है ना, ये जो डायमीटर ऑफ दिस मिरर है, इसे हम अपर्चर के नाम से जानते हैं। This is known as aperture. और मैंने आपको बोला अपर्चर छोटा होना चाहिए, ये अपर्चर छोटा होगा, छोटे से छोटा रखना जितना हो सकता है। अगर अपर्चर छोटा है ना तो ये ए और पी पॉइंट काफी पास पास पड़े होंगे। This A and P point are very close to each other. अब मैं यहां पे लिखने जा रहा हूं, एज अपर्चर इज स्मॉल, ये अपर्चर बहुत छोटा है। अगर अपर्चर छोटा है ना तो अपर्चर छोटा होने से A and P, A and P are very close, ये काफी क्लोज पड़े हुए हैं। अगर ये काफी क्लोज पड़े हुए हैं तो जो ए एफ होगा वही पी एफ होगा। सर ये तो बहुत पास पास है, अगर ये पास है तो ए एफ की तरफ जाओ, एफ से पी जाओ या एफ से ए जाओ, बात तो एक ही है। एफ से पी जाओ या एफ से ए जाओ, बात तो एक ही है, क्योंकि काफी क्लोज पॉइंट है। तो यहां से ए एफ किसके बराबर हो जाएगा, A F will become equal to F P, A F will become equal to F P और पी एफ, एक ही बात है। A F will become equal to P F. क्या ये पता लग गया डिस्टेंस बराबर क्यों है? क्योंकि ये काफी क्लोज पड़े हुए हैं तो दोनों डिस्टेंस बराबर होने चाहिए। ठीक बात कह रहे हो सर। फिर यहां से देखो यार, अब मैं सीपी को ना, सीपी को दो पार्ट में तोड़ रहा हूं, लेकिन just split CP into two parts. ठीक है, मेरी बात सुनना, मैं क्या बोल रहा हूं, मैं सीपी को दो पार्ट में तोड़ रहा हूं। कौन से दो पार्ट आने वाले? सीपी आर के बराबर है ना, अगर सीपी आर के बराबर है तो आप दो पार्ट में इसको बहुत आसानी से तोड़ सकते हो। देखो यार कैसे करेंगे हम। अब सीपी को तोड़ने के लिए मुझे क्या लिखना पड़ेगा, CF plus FP, CF plus FP. ठीक है, अब देखिए सीएफ plus FP लिख दिया, ठीक है। अब एफपी तो फोकल लेंथ के बराबर, what about CF, what about CF, CF किसके बराबर आ गया था इक्वेशन वन में? सीएफ किसके बराबर था? एएफ। सीएफ किसके बराबर था? एएफ। और एएफ, मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, मैंने सीएफ को एएफ के बराबर प्रूव करा क्योंकि एंगल आई और आर बराबर थे, एएफ को एफपी के बराबर प्रूव करा क्योंकि अपर्चर छोटा था, क्योंकि अपर्चर छोटा था। तो इस एएफ को क्या लिखने वाले हो? Now you can write this AF as FP, तो ये हो जाएगा FP plus FP, FP plus FP। बात समझ आई? इस सीएफ को दो पार्ट में तोड़ लिया, एक, अ, सीपी को, सॉरी सीपी को दो पार्ट में तोड़ लिया, एक सीएफ और दूसरा एफपी, एक सीएफ और दूसरा एफपी। अब ये सीएफ एएफ के बराबर और एएफ एफपी के बराबर, तो मतलब बेसिकली सीएफ और एफपी बराबर है, बेसिकली, बेसिकली सीएफ और एफपी बराबर है। अब देखो सीपी, सी से लेके पी तक ये डिस्टेंस आर के बराबर, can I write CP is equal to twice of FP, CP is equal to twice of FP. अब सीपी था आर और एफपी था फोकल लेंथ, तो F is equal to R by two. This is the derivation and this is the most important derivation for your mirrors. Mirrors के अंदर ये फॉर्मूला यूज होता है, derivation आने के चांसेस थोड़े से कम है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट derivation है। अब चलते हैं अगली derivation के ऊपर।